Hello friends, welcome to modern classes. देखिए आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं Average का नेक्स्ट टाइप पढ़ने जा रहे हैं। इस चैप्टर का हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से समझ चुके हैं और उसी का आज हम लोग विस्तृत तरीका से यूज करने जा रहे हैं। तो देखिए हम जो कल बता रहे थे उसे यदि आप नहीं देखे हैं तो सबसे पहले उसे ज़रूर देख लीजिए। उसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा, साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। उसमें हम जो बताए थे वह आज के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है। थोड़ी सी जिक्र हम उस बात को फिर से कर दे रहे हैं, पहले हम उस बात का जिक्र करते हैं, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन को देखेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके लेटेस्ट नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए हम समझते हैं जो Average है, इसी Average के विषय में नॉर्मल सी बात, जैसे हम तीन लोग व्यक्ति हैं, ए बी और सी, तीन लोग व्यक्ति हैं और तीनों लोग के पास, एक के पास मान लीजिए सौ रुपया है, दूसरे के पास मान लीजिए बीस रुपया है और तीसरे के पास तीस रुपया है, इतना रुपया है। और इन लोगों का यदि हमें Average ज्ञात करना हो तो हम कैसे ज्ञात करेंगे, इन तीनों को जोड़ के और लास्ट में हम क्या करते हैं, इन तीनों की संख्या से भाग दे देते हैं। यानी तीनों को जोड़ा जाए तो हमें प्राप्त होगा डेढ़ सौ और उसमें हम तीन से भाग देंगे, उसके बाद जो हमारा निकलेगा वह पचास, यही हमारा क्या हो जाएगा, Average हो जाएगा। ये आप तो अच्छी तरह से समझ चुके होंगे। लेकिन देखिए हम इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को यह सिखा रहे थे कि Average का मतलब क्या होता है कि इन तीनों के पास जो भी पैसा है उनकी बराबर बराबर मात्रा में यदि एक एक पास, एक एक लोग के पास देखा जाए तो कितनी रुपया है, इसी बात को हम लोग औसत कहते हैं। यानी एक लाइन में कहा जाए तो इनका क्या एक Average वैल्यू, इसी को कहते हैं हम Average वैल्यू, Average पैसा क्या है इन लोग के पास, यही हम लोग जानना चाहते हैं। तो देखिए क्या है, यदि इन लोग के पास इतना इतना है, पचास यदि Average है तो हम मान लेते हैं इसके पास पचास है, तब इसके पास जो एक्स्ट्रा पचास रुपया है वह इनको क्या करके देकर बराबर करेगा। जैसे कि इसके पास जो पचास रुपया एक्स्ट्रा है उसमें से तीस रुपया इसको दे देगा तो इसके पास भी टोटल पचास रुपया हो जाएगा। उसमें से बीस रुपया जो बचा वह इनको दे देगा तो क्या हो जाएगा, यह भी पचास रुपया, यानी यह भी पचास रुपया, यह भी पचास रुपया हो गया और यह भी पार्ट क्या हो गया, पचास रुपया। याद रखिएगा यह अपना माइनस करके अपने अपने में से निकाल के तीस इनको दिया है और बीस इनको दिया है, इन लोग में प्लस हुआ है। तो आप समझ चुके होंगे, यानी हमारी कहने का मतलब यह है कि अपने आप को सामंजस्य बैठाना ही एक औसत कहलाता है और इसी चीज़ का यूज हम लोग आज करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जो सीखेंगे वह देखिए क्या सीखेंगे, जब समूह में कोई नया व्यक्ति शामिल हो जाए तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनेंगे उस चीज़ को हम लोग देखेंगे। तो चलिए दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन क्या है देखिएगा। क्रिकेट टीम के दस सदस्यों की औसत आयु तीस वर्ष है, उसके साथ कप्तान को शामिल कर लेने पर औसत एक वर्ष बढ़ जाती है, कप्तान की आयु क्या है। देखिए पहले हम इसको बेसिक मेथड से समझने का प्रयास करते हैं, उसके बाद एक ट्रिकी मेथड हम बताएंगे, यानी अपने माइंड से सोच के बनाना होगा आपको, जिसमें कि कलम का भी यूज करना आवश्यक नहीं होगा, याद रखिएगा। देखिए इसमें जो बताया जा रहा है क्रिकेट टीम में दस सदस्य हैं, ये क्या है, मेंबर हैं, दस मेंबर, और इनकी जो औसत आयु है वह क्या है, तीस वर्ष है। उसके बाद जो बताया जा रहा है कि यदि कप्तान को शामिल कर लेता है, मतलब कर लिया जाता है, तो कप्तान को शामिल करने के बाद औसत जो होता है एक वर्ष बढ़ जाता है। तो देखिए हम क्या निकालना चाहते हैं, हम ग्यारहों का औसत ज्ञात करना चाहते हैं। ध्यान दीजिएगा, दस लोग का ये है तो हम इन लोग का योग यदि देखें तो आपको बताए थे कि योग बराबर होता है, देखिए इस चीज़ को फिर से हम नोट करा देते हैं, योग, योग बराबर होता है क्या, Average इंटू क्या होता है, Average इंटू नंबर, किसकी नंबर, राशियों की संख्या। चलिए हम यन लिख रहे हैं तो आप समझ गए होंगे। तो यहाँ Average है और इनकी संख्या है, तो यदि जोड़ा जाए तो गुणा किया जाए तो क्या हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। ये बात आप अच्छी तरह से समझ रहे होंगे। अब देखिए इनकी टोटल संख्या तीन सौ है और हमें क्या बताया जा रहा है कि Average एक वर्ष बढ़ जाता है। एक वर्ष बढ़ने का अर्थ यह हुआ कि जब ग्यारह मेंबर हो गए, यानी कि कहने का अर्थ है कि जब कप्तान को भी शामिल कर लिया जाता है तो यह क्या हो जाता है, इकतीस वर्ष हो जाता है। तो यदि देखा जाए तो इकतीस में यदि ग्यारह से गुणा किया जाएगा तो क्या होगा, इकतीस में ग्यारह से गुणा करें तो ग्यारह के ग्यारह हो जाएगा, तो तैंतीस एक चौंतीस हो जाएगा। यानी कि आप देख रहे हैं कि जब दस लोग थे तो उन लोग का योग इतना था और जब ग्यारह कप्तान को भी शामिल कर लिया गया तो तीन सौ इकतालीस हो गया। इसका अर्थ यह हुआ कि घटाने के बाद हमें इकतालीस मिलेगा, यही इकतालीस हमारा क्या हुआ, जो हमारा इकतालीस मिला यही इकतालीस हमारे कप्तान की आयु हुई। और लास्ट में हमसे यही पूछ रहा है कि कप्तान की आयु क्या है। देखिए अब हम लोग जानेंगे कि जो यह क्वेश्चन है इसको अपने माइंडली कैसे लगाएंगे, थोड़ा सा समझिएगा। जैसे क्या कह रहा है, यहाँ बोल रहा है कि दस व्यक्तियों का जो औसत आयु है वह तीस वर्ष है, जो ग्यारहवां व्यक्ति शामिल होता है यानी कप्तान शामिल होता है तो एक वर्ष उसकी औसत आयु क्या होती है, बढ़ जाती है। तो यहाँ आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि यदि पहले से उनकी औसत आयु तीस वर्ष है तो वह क्या होगी, इकतीस वर्ष होगी। इसका अर्थ क्या है कि जब वह आया, यानी कौन, कप्तान जब आया तो वह एक ऐसे उम्र को लेकर आया अपने अंदर कि उसे इकतीस सबको बनाना पड़ा। क्या बनाना पड़ा, सबको इकतीस बनाना पड़ा। इसका अर्थ यह हुआ कि जब ग्यारहवां व्यक्ति आया तो वह दस लोगों को एक एक दिया होगा, अपने आयु को एक एक दिया होगा। औसत का मतलब क्या होता है, सबको सामंजस्य बैठा के बराबर करना। यानी पहले से उसको यदि टोटल इकतीस आयु बनाना है, उसका Average आयु इकतीस बनाना है, तो इसका अर्थ यह हुआ कि सबको क्या करेगा, एक एक वर्ष सबको देगा। तो एक एक वर्ष यदि दस लोगों को दिया तो इसका अर्थ है कि दस वर्ष दे दिया वो, वह क्या दिया, तो दस वर्ष दिया। यह बात आप अच्छी तरह समझ रहे होंगे। और उसके बाद उसे अपने पास भी इकतीस रखना होगा ना, उसे अपने पास कितना रखना होगा, इकतीस रखना होगा। क्यों? क्योंकि सब लोग को यदि बराबर कराए तो अपने भी तो उतना बराबर होना चाहिए। यानी अपने पास इकतीस रखा, उसके बाद सब लोग को एक एक दिया, तब सब लोग जाके इकतीस हो गए। इसका अर्थ हुआ कि वह टोटल Average क्या हुआ, एक वर्ष बढ़ गया। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं कि जो दस वर्ष दिया उस अपने लिए इकतीस वर्ष रखा, टोटल मिलाकर इकतालीस वर्ष हुआ उसके पास। यह थोड़ा अपने माइंड से सोचना है। चलिए हमारा दूसरा क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। किसी दफ्तर में छः कर्मचारियों की औसत आयु सैंतीस वर्ष है। एक नया कर्मचारी नियुक्त हो जाने पर औसत जो आयु है वह दो वर्ष कम हो जाती है। नए कर्मचारी की औसत आयु क्या है, ध्यान दीजिएगा।
पहला आपको ध्यान देना है कि छः मेंबर हैं, सबसे पहले छः मेंबर हैं और उनका जो औसत आयु क्या बताया जा रहा है, सैंतीस वर्ष बताया जा रहा है। उसके बाद जो नया कर्मचारी नियुक्त हो रहा है तो उसके आने से दो वर्ष की कमी आ जा रही है औसत आयु में, यानी जो सातवां मेंबर जब आ रहा है, सातों लोग का औसत निकाला जा रहा है तो हमें दो वर्ष कमी आ रही है, यानी कि क्या हो जा रहा है, पैंतीस वर्ष हो जा रहा है। इतना तो आपको अच्छी तरह समझ आ रहा होगा। यदि आप इसको गुणा कीजिएगा तो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो सकता है, हम आपको माइंडली बनाने का तरीका सिखाते हैं। देखिए माइंडली इसको कैसे बनाएंगे। देखिए सातवां मेंबर आया है तो दो वर्ष कम हो गया है, इसका अर्थ यह हुआ कि सब लोग दो वर्ष कम हो गए होंगे। छः मेंबर सैंतीस सैंतीस वर्ष के होंगे, पहले क्या होंगे, सैंतीस सैंतीस वर्ष के प्रत्येक मेंबर रहे होंगे, ऐसा कंफर्म नहीं है क्योंकि हम बताए थे औसत में मानकर चला जाता है कि जो सैंतीस औसत है लगभग सभी लोगों का है। तो सैंतीस सैंतीस लोग मतलब सैंतीस सैंतीस वर्ष के छः लोग यदि रहे होंगे और दो दो वर्ष अपना दे दिए किसको, जो सातवां मेंबर आया है उनको, तब क्या हुआ, सब लोग पैंतीस पैंतीस के हो गए और जो सातवां मेंबर है वह भी क्या हुआ, पैंतीस वर्ष का हो गया। कब, जब दो दो सब लोग से ले लिया तब। पहला चीज़ ध्यान दीजिएगा, दो वर्ष सब लोग से ले रहा है तो छः लोग से लेगा तो कितना होगा, बारह वर्ष लेगा। अब बारह वर्ष लेने के बाद क्या हो गया है, पैंतीस वर्ष हो गया है, याद रखिएगा। जो सातवां मेंबर आया है वह भी क्या हो गया है, पैंतीस हो गया है, तभी ना सब लोग का Average पैंतीस बनेगा। तो यहाँ से आपको समझना होगा कि हम पैंतीस लेने के बाद बना है तो देखिए इसमें से हम बारह को घटाएंगे तो होगा क्या, देखिए दो घटेगा तो तीन, यहाँ से एक घटेगा, तेईस वर्ष के रहे होंगे। यहाँ से आपको अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा। तो इस प्रकार से निकाल सकते हैं। चलिए इसको हम लोग गुणा करके भी बना सकते हैं। देखिए छः सात बयालीस के दो हो जाएगा, हासिल चार, छः त्रि अठारह, अठारह चार कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। सात से यदि मल्टीप्लाई कीजिएगा तो सात पाँच पैंतीस, हासिल तीन, सात त्रिके इक्कीस, बाईस तेईस चौबीस। देखिए यानी जो सातवां मेंबर आया है उसके आने से यह 245 हो गया है, नहीं तो पहले क्या था, 222 था। आप आसानी से निकाल सकते हैं सातवां मेंबर का एज क्या है, तो दो सौ पैंतालीस में से 222 को घटाइएगा और आसानी से इसको निकाल सकते हैं। देखिए ये वाला पार्ट अलग है, याद रखिएगा। इसमें से दो घटाएंगे तो क्या आएगा, थ्री आ जाएगा, और इसमें से देखिए फिर से टू आ जाएगा, यहाँ कैंसिल यानी जीरो हो जाएगा। आप समझ पा रहे होंगे। इस तरह से हम तेईस वर्ष भी निकाल सकते हैं, माइंडली सोच सकते हैं, तो इसे करने की भी जरूरत नहीं है, आराम से गुणा बिना किए निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। पैंतीस छात्रों की वाली एक कक्षा का औसत भार जो है वह साढ़े सैंतालीस के जी है, यानी सैंतालीस सही एक बटा दो के जी है। यदि अध्यापक का भार जोड़ दिया जाता है तो औसत एक बटा दो के जी बढ़ जाता है, यानी कि आधा के जी बढ़ जाता है। अध्यापक का भार क्या है यही ज्ञात करना है आपको। ध्यान से देखिएगा, बहुत नॉर्मल है। पैंतीस मेंबर हैं सबसे पहले, यानी छात्र हैं, और इन लोग का जो औसत आयु है वह क्या है, औसत आयु बताया जा रहा है साढ़े सैंतालीस के जी है, यानी सैंतालीस सही एक बटा दो के जी है। हम इसको शॉर्ट नियम से नहीं बताएंगे, सॉरी लॉन्ग नियम से इसको हम नहीं बताएंगे, इसको सिर्फ शॉर्ट नियम से बताएंगे, यानी माइंडली सोचना होगा वैसे बताएंगे। देखिए जो छत्तीसवां व्यक्ति जुड़ रहा है, कौन जुड़ रहा है, अध्यापक जुड़ रहा है, और जुड़ने के बाद आधा केजी बढ़ जा रहा है। इसका अर्थ है कि यह क्या हो जा रहा है, अड़तालीस केजी का हो जा रहा है। टोटल आधा केजी बढ़ेगा तो क्या होगा, अड़तालीस केजी, क्योंकि साढ़े सैंतालीस केजी तो पहले से ही है। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा। इसमें यह क्या है, छत्तीसवां व्यक्ति आया है तो आधा केजी बढ़ गया है। आधा केजी बढ़ने का अर्थ यह हुआ कि सभी लोगों को इन्होंने आकर आधा आधा केजी सबको भार दे दिया, अपना भार सबको आधा आधा केजी दिया। पहले से कितने लोग हैं, पैंतीस लोग हैं। यदि पैंतीस लोग को आधा आधा केजी भार दिया जाएगा तो कितना दिया जाएगा, ये बात आप हमें बताइए। देखिए ऐसा कह सकते हैं कि पैंतीस गुणे आधा केजी, यानी पैंतीस से जब भाग दीजिएगा तो ऐसा कह सकते हैं आप, आ, हो जाएगा आपका पैंतीस का आधा क्या हो जाएगा, पंद्रह दूना के तीस, सत्रह, साढ़े सत्रह के जी हो जाएगा, सत्रह सही एक बटा दो के जी होगा। यहाँ तक आपको एकदम आसानी से समझ में आ रहा होगा। यानी आधा के जी दिए हैं तो ये साढ़े सत्रह के जी टोटल दे दिए। अब देखिए टोटल देने के बाद क्या हो जा रहा है, जो टोटल Average हो रहा है क्या हो रहा है, अड़तालीस के जी हो जा रहा है। Average क्या हो जा रहा है, अड़तालीस के जी हो जा रहा है। इसका अर्थ यह हुआ कि यह अड़तालीस के जी पहले से रहे होंगे और उसके बाद भी सत्रह के जी दे दिए हैं, मतलब अपने आप को अड़तालीस के जी बचाए होंगे, उसके बाद ही ना आधा आधा के जी सबको दिए होंगे। तो यहाँ से आप इसको जोड़ के निकाल सकते हैं कि उनका जो अध्यापक का जो यानी टीचर का जो भार होगा वह क्या होगा, अड़तालीस के जी और प्लस साढ़े सत्रह के जी। देखिए सिर्फ थोड़ा सा आपको माइंड तो लगाना पड़ेगा, यदि लगा लेते हैं तो बहुत आसानी से इसको सोल्व कर पाएंगे। देखिए यदि इसको ऐड करेंगे तो क्या आएगा, देखिए साढ़े पैंसठ के जी हो जाएगा। देखिए पैंसठ सही एक बटा दो के जी, यानी हम कह सकते हैं जो टीचर होंगे वह कितना के जी के होंगे, साढ़े पैंसठ के जी के होंगे। तो देखिए आपको सिर्फ थोड़ा सा दिमाग लगाना है, सिर्फ थोड़ा सा सोचिएगा, हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट को सीखे होंगे अच्छी तरह से, उसका मतलब यानी Average का एकदम मतलब समझ पाए होंगे तो यह क्वेश्चन आपको आसान लग रहा होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए दोस्तों हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। एक बल्लेबाज उन्नीसवीं पारी में अठहत्तर रन बनाता है और उसका औसत रन दो कम हो जाता है। उन्नीसवीं पारी के बाद औसत रन क्या है यही आपको बताना है। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। बोला है उन्नीसवीं पारी का जो रन है वह क्या है, अठहत्तर है, यानी उन्नीसवीं पारी, उन्नीसवीं जो पारी है उसका जो रन क्या है वह अठहत्तर है। यानी इससे क्या कंफर्म होता है, हमें यह पता चलता है कि अठारह पारी इससे पहले खेला जा चुका है, इससे पहले अठारह पारी खेला जा चुका है। और इसके देखिए जब इसको खेला जाता है तो हमें दो रन क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तब हमसे पूछ रहा है कि उन्नीसवीं पारी के बाद औसत रन क्या होगा, यही आपको बताना है। देखिए तो दो रन जब कम होता है तो इसका अर्थ है क्या, इसका अर्थ आप सोचिएगा थोड़ा सा कि जब अठारह मतलब अठारह पारी खेला जा चुका है। क्या? अठारह पारी खेला जा चुका है और अठारह पारी में जो भी औसत बना है वह अपना दो रन क्या करता है, कम कर देता है। तो जब दो रन रन कैसे कम करेगा भाई, जब उन्नीसवीं पारी खेला गया तो अठारहों पारी में से दो रन को निकाल के इसको भेजा भेजा गया होगा। किसके पास भेजा गया होगा? उन्नीसवीं के पास। समझिएगा थोड़ा सा, टोटल अठारह में से निकाल के दो दो रन क्या किया गया होगा, उन्नीसवीं में भेजा गया होगा। और भेजने के बाद क्या पता चल रहा है कि जब दो दो रन सब में से कम किया जा रहा है तो जितना हो रहा है उतना ही क्या हो जा रहा है, उन्नीसवीं पारी भी हो जा रहा है। समझ पा रहे हैं? तो देखिए एक एग्जाम्पल देते हैं, ध्यान से देखिएगा। ए हो गए, बी हो गए और सी हो गए। तीनों लोग मान लीजिए बीस, बीस है मान लीजिए ऐसे करके बीस, बीस और बीस हैं। इन लोग का औसत क्या है, बीस है। कोई चौथा यानी कि डी, डी लोग आता, यह सब में से दो दो रन कम लेकर आया। क्या मतलब सबसे दो दो रन ले रहा है, कहने का अर्थ यह है दो रन इससे भी लिया, दो रन इससे भी लिया, दो रन इससे भी लिया, तो टोटल कितना लेगा, छः रन लिया। सबसे जब दो दो रन ले लिया तो यह क्या हो गए, अठारह हो गए, यह भी अठारह हो गए और यह भी अठारह हो गए। और लेने के बाद यह क्या हो गया, एक Average में बन गया, यानी यह भी क्या हो गया, अठारह बन गया। तो अठारह बनने का अर्थ यह हुआ कि इसके पास पहले से बारह रहे होंगे तब जाकर अठारह बनाए। क्या समझे, सभी लोग के Average में से दो दो कम करा के यह ले लिया छः, और लेने के बाद यह भी अठारह बन गया, जितना कि मतलब बाद में बन रहा है उतना ही अब बन गया। तो यानी इसका भी अर्थ वही उसी तरह से हम कह सकते हैं कि जो अठारह पारी में खेला गया उसमें से दो दो रन दिया गया तो अठारह दुना के छत्तीस रन दिया गया। इस बात को कह सकते हैं, देखिए अठारह गुणे दो कह सकते हैं, दो दो रन सब में से मिला के इसमें दिया गया तो दिया गया तो यह क्या हो गया टोटल। देखिए इसको जोड़ेंगे यदि, यानी कि इसमें दिया गया तो अठहत्तर में छत्तीस यदि जोड़ा जाएगा तो सत्तर आठ से चौदह, यानी एक सौ कितना हो जाएगा, चौदह। कितना रन हो गया, एक सौ चौदह रन। तो देने के बाद कितना होगा, जितना कि अठारह लोग हो गए, यानी कि हमारा औसत क्या होगा, वही होगा, कितना, एक सौ चौदह होगा। यानी देखिए ऐसे ही हम बता रहे हैं, इसमें से सब लोग दो दो जब दे दिए तो इसके पास पहले से बारह था, लेकिन जुड़ा इसमें छः, छः जुड़ के क्या हो गया अठारह, यानी अब लोग क्या हो गए टोटल अठारह हो गए, क्योंकि जब दो दो देने के बाद यहाँ से हुआ है बात, तो यह दो दो देकर क्या हो गए होंगे, बराबर हो गए होंगे। तो बराबर हो गए तो किसके बराबर, दो दो देने के बाद ही तो एक सौ चौदह हो गया, तो एक सौ चौदह के बराबर हो गए होंगे। यही बात आपको समझना है। देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। एक बल्लेबाज पंद्रहवीं पारी में अंठावन रन बनाता है, इस प्रकार अपने औसत में तीन की वृद्धि करता है। पंद्रहवीं पारी के बाद उसका औसत रन क्या होगा, यही आपको बताना होगा। ध्यान दीजिएगा, वह क्या कर रहा है, पंद्रहवीं पारी, पंद्रहवीं पारी में वह जो रन बनाता है वह क्या बनाता है, अंठावन रन बनाता है। याद रखिएगा अंठावन रन बना रहा है और उसके बाद वह क्या कर रहा है, तीन की वृद्धि कर दे रहा है। तीन की वृद्धि का अर्थ क्या हुआ, इस बात को समझिए कि वह इससे पहले चौदह पारी खेला गया है। कितना, चौदह पारी। क्यों? क्योंकि पंद्रहवीं पारी तभी खेला जाएगी जबकि चौदह पारी से किसी कोई खिलाड़ी गुजर रहा है तभी तो पंद्रहवीं पारी खेलेगा। इस बात को समझना होगा। तो चौदह पारी पहले से खेला जा चुका है, पंद्रहवीं पारी में आकर इन्होंने अंठावन रन बनाया, मतलब सारे खिलाड़ी मिलकर क्या बनाए, पंद्रहवीं पारी में अंठावन रन बनाए और अंठावन रन बनाने के बाद तीन की वृद्धि हो गई। किसमें? औसत में तीन की वृद्धि हो गई, यानी पहले से जो चौदह पारी का औसत था उसमें तीन की वृद्धि हो गई। तो तीन की वृद्धि करने का अर्थ है कि चौदह लोगों को पंद्रहवां पारी, चौदहों पारी को पंद्रहवां पारी अकेले आकर तीन तीन सबको दिया होगा, तब ना अपने जाके बराबर किया है। ध्यान दीजिएगा, तीन तीन यदि सबको दिया है तो चौदह बार दिया होगा, चौदह पारियों में दिया है तो चौदह तिया कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा, सॉरी चौदह तिया बयालीस हो जाएगा। देखिए इसके बाद हम कह सकते हैं क्या कि इन्होंने बयालीस को निकाल दिया है। क्या किया है? निकाल दिया है अपने में से, निकाल के चौदह पारियों में बांट दिया है। अच्छा निकाला है तो क्या हुआ होगा भाई, अंठावन में से जब बयालीस को घटाएंगे तो क्या निकलेगा? देखिए अंठावन में से बयालीस को यदि घटाया जाए तो निकलेगा ऐसा कि आठ आठ सोलह। इस बात को आप समझ रहे होंगे, यानी कहने का अर्थ यह है कि अब इनके पास कितना बचा, सिर्फ सोलह बचा। तो अब हमसे पूछ रहा है कि तब बताइए कि बाद की Average क्या रही होगी। तो बाद की Average कब, यानी पंद्रहवीं खेली, पंद्रहवीं पारी जो खेला गया है उसके बाद Average क्या होगा। तो Average तो अब तो सोलह हो गया ना, क्योंकि तीन तीन दे के तो अपने को सोलह बनाया है, तो इसका मतलब तीन तीन कब दिया होगा, जब दिया होगा तो वो लोग भी सोलह सोलह सब लोग बन गए होंगे, कौन, चौदह पारी। तो यहाँ से आपको समझना होगा। लेकिन सपोज that यदि क्वेश्चन इस प्रकार से पूछता कि ये बताइए कि चौदह पारियों का औसत क्या रहा होगा, तब आप क्या कहते। देखिए तीन की वृद्धि किया है ना, तो इसका अर्थ है कि यह सोलह हो गया, और तीन की वृद्धि यदि नहीं किया होता तो क्या होते, ये लोग होते आपका तेरह होते, आपका ये आंसर बनता है। लेकिन यहाँ प्रेजेंट में कौन आंसर बनेगा, ये वाला आंसर बनेगा। समझ पा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए दोस्तों हमारा अगला प्रश्न देखिए कुछ इस प्रकार से है। एक स्कूल के चौंतीस छात्रों का माध्य भार बयालीस के जी है। यदि अध्यापक का भार भी शामिल कर लिया जाए तो माध्य भार क्या है, चार सौ ग्राम बढ़ जाता है। अध्यापक की भार ज्ञात कीजिए। देखिए इस ऐसा क्वेश्चन हालांकि हम बताएं अभी, लेकिन इस चीज़ को भी देख लीजिए। चौंतीस मेंबर हैं सबसे पहले, यानी स्टूडेंट हैं, और यह स्टूडेंटों की जो औसत भार है वह क्या है, बयालीस है। क्योंकि देखिए बयालीस के जी बताया जा रहा है। थोड़ा सा इस बात को भी समझिए, औसत को माध्य भी कहा जाता है, याद रखिएगा। तो यह क्या है, माध्य है। तो उसके बाद जब पैंतीसवां व्यक्ति आ जा रहा है, कौन, अध्यापक जब आ जा रहा है, तो इसमें क्या हो रहा है कि चार सौ ग्राम बढ़ जा रहा है। क्या, चार सौ ग्राम, यानी इस बात को हम कह सकते हैं कि बयालीस के जी चार सौ ग्राम हो जा रहा है। इस बात को आप समझ रहे हैं, यानी चार सौ ग्राम आने का मतलब क्या है, बढ़ने का अर्थ यह हुआ कि जब अध्यापक आया तो ज़्यादा उम्र का आया और वह सभी बच्चों को अपने उम्र में से चार चार सौ ग्राम दे दिया, तो वह कितना पैसा, मतलब कितना उम्र को बांटा, पहले ये बताइए हमें। तो चार सौ ग्राम यदि प्रत्येक बच्चों को दे रहा है, और बच्चे पहले से कितना है, चौंतीस बच्चे हैं, तो टोटल कितना दिया, चौंतीस में चार से गुणा करेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। देखिए चौंतीस चौके हो जाएगा, चार चौके सोलह, हासिल एक, चार तीन बारह, एक तेरह हो जाएगा, और डबल जीरो पहले से। नहीं, इस बात को यदि घन किलोग्राम में बदला जाए तो क्या हो सकता है, एक हज़ार से भाग देंगे तो हमारा तेरह के जी छः सौ ग्राम हो जाएगा।
आसानी से देख लीजिए, छः से चार से पहले मल्टीप्लाई कीजिए, चार चौके सोलह के छः हो जाएगा, कैरी होगा वन, चार तीन बारह, एक तेरह हो जाएगा। उन्होंने अपने भार को बच्चों में बांट दिया। बांटने के बाद बयालीस के जी चार सौ ग्राम हो गया। क्या अपने आप को बनाने लिए वो कितना, बयालीस के जी चार सौ ग्राम। कैसे कि जब जो लास्ट में जो हमारा Average बनता है वह तो एक प्रकार से टीचर का भी Average हुआ क्या, तो टीचर भी अपने आप को इतना केजी अपना उम्र को बांट के कितना बन रहा है, वह बयालीस के जी चार सौ बन रहा है। तो बयालीस के जी चार सौ और जितना बांटा है इसको हम लोग ऐड कर देंगे तो दोनों क्या हो जाएगा, ये दोनों यहाँ ऐड करने से हमें जो प्राप्त होगा वह हमें प्राप्त होगा अध्यापक की उम्र प्राप्त होगी। तो देखिए बयालीस के जी और तेरह के जी को यदि ऐड कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, बयालीस और दस बावन तीन पचपन हो जाएगा, पचपन के जी हो जाएगा। और चार सौ ग्राम और इधर छः सौ ग्राम है, इनको जोड़िएगा तो एक के जी फिर से बढ़ेगा। टोटल मिलाकर कहेंगे तो छप्पन के जी किसकी भार होगी, अध्यापक की भार होगी। देखिए जो हमारे बताने का तरीका है थोड़ा सा ज़रूर अलग है, यदि आपको यह तरीका समझ में आता है तो ठीक है, नहीं तो जो सबसे पहले हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ बताए हैं उसको आप लोग फॉलो कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसको यदि फॉलो करने लगेगा तो माइंड आपका एक बहुत वर्बरेट होकर यानी बहुत तेज़ी के साथ चलेगा, याद रखिएगा। तो हमें आशा है कि आज जो भी कुछ बताया गया आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।